नमस्कार चात्रों हम पढ़ रहे हैं मात्राई हम सबको मालम है कि किसी भी भाशा के सही उच्चारन के लिए मात्राई भढ़ना जरूरी है पिछली कक्षा में हम आ की मात्रा से र की मात्रा तक पढ़ चुके है आईए आज हम ए मात्रा से लेकर अह मात्रा तक पढ़ेंगे अच्चा चात्रों देखिए एक की मात्रा यह है एक की मात्रा यह वेंजन की ऊपर लगा जाता है ए से बेना शब्द है सेब शेर सेब क्या है सेब माने एपल और शेर का मीनिंग क्या है शेर मेंज लायन चात्रों अगला वर्न कौन से है हाँ आई येस ओके आई यह है इसकी मात्रा आई से बना शब्द है बाईल थाईला बाईल मीन्स बुल्ड थाईला मीन्स बैग शात्रों अगला वर्न कौन से है अगला वर्न है ओ अब हम ओकी मात्रा पढ़ेंगे कौन सी है ओकी मात्रा हाँ ये है ओकी मात्रा ओकी मात्रा से बना शब्द है मोर तोटा मोर मीनिंग क्या है मोर मीनिंग है पीकोग तोटा तोटा माने पैरेट दो पक्षियां का नाम है अच्छा अगला वर्न कौन सी है अगला स्वर ओकी मात्रा ये है चात्रों आपको मालूम है ओकी मात्रा से बना शब्द है नवका नवका माने बोट और पाउठा पाउठा माने क्या है हाँ प्लैंट अच्छा देखिए बेचे अगला वर्न है अम अम की मात्रा वेंचन की ऊपर एक बिंदू जैसे लगा जाता है आपको मालूम है इस बिंदू को क्या करते है इस बिंदू को अनुस्वार भी कहा जाता है अच्छा देखिए बेचे अम मात्रा से बना शब्द कौन-कौन से है रात में हमें प्रगाश देते हैं क्या है यह? चात्रों दूसरा शब्द कौन से है? पंखा पंखा गर्मी में हमें हवा देते हैं हमारे गर में है क्या है पंखा मीन्स फैन अकला वर्ण है अह यह है इसका मात्रा इस मात्रा का उच्चारण है ह इसे बना शग्द है पुन्यहा प्रादहा पुन्यहा माने एगेन प्रादहा माने इन दा माने अच्चा चात्रों अब सभी लोग एह अच्चे से लिख कर पढ़ना चाहिए All the best! Thank you all!